कि लग चुकी है तलब मंजिल की, अब खुद को आग में झोंक लेंगे। और ये ठोकरें कहती है मारा जाएगा, पर ये हौसले कहते हैं देख लेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। दोस्तों दोस्तों आज का वीडियो स्पेशल आर्मी अग्निवीर के जो पंद्रह क्वेश्चन है जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए थे उन्हीं क्वेश्चनों को समावेश किया गया है। और मैं आपको टारगेट देता हूं दोस्तों, आपको इसमें से पंद्रह में से टोटल कितने क्वेश्चन करना है, तो पंद्रह में से बारह क्वेश्चन राइट करके बताना है। और आपको कमेंट में ये भी बताना है दोस्तों कि जो है मेरे इतने क्वेश्चन राइट हुए। और दोस्तों जितने भी भाई आर्मी अग्निवीर की तैयारी करते हैं तो मैं बता दूँ ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है और यही क्वेश्चन आपके पेपर में पूछेंगे। और मुझे यकीन है कि आज जो पंद्रह क्वेश्चन मैं बताऊँगा यहाँ से एक दो क्वेश्चन तो एग्जाम में आपके आ ही जाएगा। तो दोस्तों मैंने बहुत मेहनत से जो है पीडीएफ फाइल तैयार की है। ये पीडीएफ फाइल में जो है आपको टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड कर दूंगा, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप उससे जुड़ जाना, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ फाइल भी मिल जाएगी। बहुत मेहनत से मैंने इसे बनाया है दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर कि जो पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठा किसके द्वारा पराजित हुए थे। तो दोस्तों यहाँ पर चार ऑप्शन है, तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए मैं दोस्तों चारों ऑप्शन तो नहीं पढ़ूंगा, लेकिन आपको करेक्ट आंसर बताते जाऊंगा दोस्तों। तो आपको ध्यान रखना है कि पानीपत की दोस्तों पहली लड़ाई भी बहुत महत्वपूर्ण है, दूसरी भी महत्वपूर्ण है और तीसरी भी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों तीनों लड़ाई आपको पढ़ लेना है ध्यान से, है ना। तो दोस्तों ये हो सके तो एक वीडियो पानीपत की युद्ध पर भी हम ला देंगे। तो दोस्तों ये जो है आपका कि पानीपत की जो तीसरी लड़ाई जो है किसके द्वारा पराजित कौन हुआ था, किसके द्वारा, वो भी मराठा किसके द्वारा पराजित हुए थे, तो बता रहा हूँ अहमद शाह अब्दाली जो थे इनके द्वारा मराठा पराजित हुए थे। अब इसके बाद दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है हमारा कि हिमाचल प्रदेश की जो है राजधानी कौन सी है, हिमाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है। तो मैं बता दूं हिमाचल प्रदेश, एक इसका आप ट्रिक भी, ट्रिक से भी आप ये राजधानी याद कर सकते हैं कि हेमाचल शिमला घूमने, तो इससे भी आप इस, इस ट्रिक को याद कर, ट्रिक से जो है ये क्वेश्चन का आंसर को याद याद कर सकते हैं, क्योंकि शिमला एक घूमने जाने लायक स्थान है। तो यहाँ पर हेमाचल शिमला घूमने, तो ये दोस्तों हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला आपका करेक्ट आंसर होगा दूसरा। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये किसने कहा था। तो बता दो दोस्तों स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है ये कहा था बाल गंगाधर तिलक ने, यानी आपका ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद दोस्तों तीसरा चौथे क्वेश्चन पर आ जाएंगे हम। चौथा क्वेश्चन हमारा इस प्रकार से है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद जो है इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद है इसका मुख्यालय आपका दोस्तों दुबई में स्थित है। दुबई आपका दोस्तों करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर। अब इसके बाद पांचवें क्वेश्चन पर चलते हैं। आपको दोस्तों हर एक क्वेश्चन का आंसर तो देना है और कमेंट में बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए। पांचवा है भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है। तो दोस्तों भारतीय विज्ञान संस्थान आपका जो इसका करेक्ट आंसर है, भारतीय विज्ञान संस्थान जो है आपका बेंगलोर में स्थित है। कोलकाता भी गलत है, मुंबई भी गलत है और चेन्नई भी गलत है, जो है बेंगलोर में है ये आपका संस्थान दोस्तों। छठवां क्वेश्चन है कि रामायण ग्रंथ किसने लिखा था? तो सिंपल सा आंसर है वाल्मीकि, इसका करेक्ट आंसर होगा। और इसके बाद दोस्तों सातवां है कि सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों बता दो सूर्य मंदिर सभी लोग जानते हैं कि कोणार्क में स्थित है। यहाँ से दोस्तों ऐसा बताया जाता है कि सूर्य निकलते हुए दिखता है। तो दोस्तों उसके बाद आठवां क्वेश्चन पे आ जाएंगे अपन कि भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका के अलावा वह कौन सा एशियाई देश है जहाँ की मुद्रा दोस्तों आपका रुपया है। तो मैं बता दूं दोस्तों कि भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका के अलावा एक ऐसा देश देश वो नेपाल है जिसकी मुद्रा केवल और केवल दोस्तों रुपया है। तो ये आपका नेपाल करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद नब्बे क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नौवां क्वेश्चन ये है दोस्तों कि कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम क्या है? तो मैं आपको बता दूं कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम शायद ही किसी को ऐसा पता होगा कि कोविड नाइन्टीन नहीं है ये, तो दोस्तों कोविड नाइन्टीन सभी को पता है। तो सिंपल सा आंसर है कोविड नाइन्टीन। उसके बाद दोस्तों दसवां क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा की रचना किसने की थी? तो बता दो दोस्तों ये एक मुस्लिम आर्टिस्ट है मोहम्मद इकबाल, इनने दोस्तों प्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा की रचना की थी। तो ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद दोस्तों पवित्र जो गीत है, ग्रंथ है गीता, ये किसके द्वारा लिखा गया था? तो ये दोस्तों महर्षि वेदव्यास के द्वारा दोस्तों ये लिखा गया था, यानी ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है बारहवां नंबर का कि भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो सिंपल सा आंसर है भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? बाबर ने की थी। इसके बाद दोस्तों तेरहवें नंबर का क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं कि प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो मैं बता दूं दोस्तों ये जो है कामाख्या देवी मंदिर है असम जो हिल एरिया होता है वहाँ पर असम में ही स्थित है। तो ऑप्शन नंबर छः चार असम आपका करेक्ट आंसर होगा। तो तेरह क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस हो चुके हैं और दो क्वेश्चन बाकी है, तो इसको भी डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों एक और सवाल है कि सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता पुरस्कार पदक कौन सा है? तो बता दूं कि दोस्तों जो है ये पदक से सवाल एक कर आता ही आता है। तो ये जो सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता पुरस्कार पदक कौन सा है? तो बता दूं अशोक चक्र को सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है। तो ये दोस्तों जो पदक है, पुरस्कार है, वो भी सैनिक पुरस्कार, यहाँ से एक सवाल देखने को मिलता है, तो आप सारे जो है देख लीजिएगा। अब इसके बाद पंद्रहवा क्वेश्चन है और वो भी अंतिम क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन है दोस्तों कि मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक किसे माना जाता है? तो मैं बता दूं जो कार्ल मार्क्स थे इनको मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक माना जाता है। तो दोस्तों पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस हो गए हमारे जनरल नॉलेज के। अब इसके बाद दोस्तों जो है हम अगले क्लास में इसके अलावा जी जी एस के यानी साइंस के भी क्वेश्चन लाएंगे। तो ये पंद्रह क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए कमेंट में ज़रूर बताइएगा। जय हिंद।